तो आज मैं बनाऊंगी टमाटर की चिटनी तो मैंने कुछ टमाटर और सूखी लाल मिर्च को बॉइल कर लिया है बॉइल करने के बाद मैं इसे मिक्सी के जार में डालूंगी क्योंकि अभी से हम पीसने वाले हैं तो हम जैसी से पीसेंगे तो यह आपको कुछ ऐसे दिखेग आपको कुछ ऐसा दिखे गई आपको पीसने के बाद इतने मैं एक पैन में दो टेबल्स फॉन ओईल ले लूँगी ओईल लेने के बाद इसे मैं गरम होने दोंगी उसमें डालूंगी मैं जीरा जीरे को मैं थोड़ा वेट करूंगी ताकि गोल्डन ब्राउन हो जाएगा इसमें मैं एड़ करने वाली हो हल्दी हल्दी को मच्छे से भून लेंगे त्योंकि हल्दी की स्मेल आती है फिर उसमें डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर इसमें डालेंगे हरा धनिया पाउडर और फिर इसे हम मिक्स कर देंगे इसमें डाल रही हो फिर नमक नमक डालने क बाद जो हमने प्यूरी बनाई है इसे हम डाल देंगे और इसके उपर मैं डाल दियू कुछ कसूरी मीथी की लीप्स इसे मैं मिक्स करूंगी और यह